हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबों का ABC ACADEMY पर। फ्रेंड्स, आज के इस क्लास में जूलॉजी को देखने वाले हैं, यानी कि जंतु विज्ञान को देखेंगे। खान सर के नोट्स को आज के इस क्लास में पढ़ने वाले हैं। आप में से जो भी लोग UPSC, BPSC, JPSC, UPPSC, CDPO है, सीडीएस है, सीएपीएफ है, सीईटी यानी कि जो टीचर वाला होता है, SSC है, रेलवे, एनडीए, बीएसएससी और बिहार दरोगा, अगर आप इन सब जॉब में से किसी जॉब की तैयारी कर रहे हो, आप लोग आज के इस क्लास को ध्यान से देखिए। आप में से जो भी लोग नए हो, आप यहाँ पे ध्यान रखिए, बिहार दरोगा का यहाँ पर इस चैनल पर अभी काफ़ी सारा प्रैक्टिस सेट वगैरह अवेलेबल है। जो लोग दरोगा की तैयारी कर रहे हैं, आप चैनल से अभी ही जुड़ जाइए। इसके अलावा जो भी लोग खान सर के नोट्स को देखना चाहते हैं, आप लोग भी चैनल से जुड़ जाएं, क्योंकि यहाँ पर आपको खान सर के मैक्सिमम से मैक्सिमम नोट्स मिल जाएंगे। जो भी आपको देखना हो आप प्ले लिस्ट आइए, चेक करिए, बस देखिए आपको सारा क्लास ज़रूर मिल जाएगा। देखिए आज के इस क्लास में उत्सर्जन तंत्र को देखने वाले हैं। क्या देखना है पहले समझ लीजिए। उत्सर्जन, उत्सर्जन तंत्र को देखेंगे, नेक्स्ट वाले क्लास में तंत्रिका तंत्र, और फिर इसके बाद वाले, उसके बाद वाले क्लास में देखेंगे जनन तंत्र को। देखिए आज के इस क्लास में आप उत्सर्जन तंत्र पर अच्छे से कमांड करिए। आज के इस क्लास में आपको सबसे पहले इसके बारे में पढ़ना है सही से, उसके बाद जो की पॉइंट होता है, जो जो मेन पॉइंट होता है उसे आप देखिएगा, और लास्ट में 70 एमसीक्यूज लगाने वाले हैं, यानी कि 70 क्वेश्चंस भी इस वाले क्लास में आपको देखने को मिल जाएगा। आप लोग क्लास को ध्यान से देखिए, समझने की कोशिश करिएगा। आइए स्टार्ट करते हैं आज के इस क्लास के पॉइंट नंबर फर्स्ट से। उत्सर्जन, शरीर से अपशिष्ट पदार्थ, अपशिष्ट मतलब खराब पदार्थ को शरीर से बाहर निकालने की क्रिया को उत्सर्जन कहते हैं। अंगों के वैसे समूह जो खराब पदार्थ को शरीर से बाहर निकालते हैं उत्सर्जी अंग कहलाता है। वो अंग का वैसा समूह जो खराब पदार्थ को शरीर से बाहर निकाल दे उसे उत्सर्जी अंग कहा जाता है। मानव में प्रमुख उत्सर्जी अंग मतलब छह तरीके का उत्सर्जी अंग है। कौन? पांच तरीके का। कौन कौन सा है? फेफड़ा, आंत, यकृत, त्वचा और वृक्क। फेफड़ा CO2 तथा वाष्पशील पदार्थों का उत्सर्जन करता है तथा अमोनिया जैसे खतरनाक पदार्थ को यूरिया जैसे कम खतरनाक पदार्थ में बदलकर उसके उत्सर्जन में प्रमुख भूमिका निभाती है। कौन? फेफड़ा। त्वचा पसीना तथा सीबम का उत्सर्जन करती है। वृक्क यानी कि किडनी, यह सबसे प्रमुख उत्सर्जी अंग है। इसकी संख्या कितनी होती है? दो होती है। इसका आकार सेम के बीच के समान होता है। प्रत्येक वृक्क का भार लगभग 140 ग्राम होता है। वृक्क पेरिटोनियम नामक झिल्ली में बंद रहती है। दाहिना किडनी यकृत के दबाव के कारण नीचे दब जाता है। वृक्क का बाहरी भाग उत्तल जबकि भीतरी भाग अवतल होता है। वृक्क का बाहरी भाग कैसा? उत्तल होता है और भीतरी भाग कैसा? अवतल वाला होता है। देखिए यहाँ पे फिगर दिया हुआ है, इसे आप अच्छे से चाहें तो देख सकते हैं। वृक्क के बाहरी भाग को कार्टेक्स जबकि मोटा वाला जो आंतरिक भाग है इसको मेडुला कहते हैं। वृक्क के बाहरी पतला वाले भाग को कार्टेक्स कहा जाता है और आंतरिक मोटा भाग को मेडुला कहते हैं। वृक्क के आंतरिक प्रवेश द्वार को हाइलम कहा जाता है। वृक्क के आंतरिक प्रवेश द्वार को हाइलम कहते हैं। प्रत्येक वृक्क में लगभग कितना नस है इसे काउंट करिए, जिन्हें विक्राणु कहा जाता है। क्या कहते हैं? विक्राणु। सवाल पूछेगा विक्राणु किसे कहते हैं, तो देखिए वृक्क के आंतरिक प्रवेश द्वार को हाइलम कहते हैं। हाइलम किसे कहते हैं? वृक्क के आंतरिक प्रवेश द्वार को। प्रत्येक वृक्क में लगभग कितना है? तीस लाख नस होती है, जिसे विक्राणु कहते हैं। वृक्क की कार्यात्मक इकाई नेफ्रॉन को कहते हैं। यह सवाल आपने बहुत बार देखा होगा। वृक्क की कार्यात्मक इकाई को नेफ्रॉन कहा जाता है। मनुष्य के शरीर में उत्सर्जन का वास्तविक कार्य इन्हीं नेफ्रॉन के द्वारा किया जाता है, अतः इन नेफ्रॉनों को उत्सर्जी इकाई भी कहते हैं। प्रत्येक नेफ्रॉन के मुंह पर एक कटोरी या प्यालेनुमा संरचना पाई जाती है, जिसे बोमन संपुट कहते हैं। प्रत्येक नेफ्रॉन के मुंह पर एक कटोरी जैसा या फिर प्याले के जैसा कहिए संरचना होती है, जिसे बोमेन संपुट कहते हैं। बोमेन संपुट ही रक्त को छानता है या फिर निष्पादन करता है या फिर अल्ट्राफिलेश अल्ट्राफिल्ट्रेशन करता है। बोमेन संपुट पदार्थों को पुनः अवशोषण करना है। बोमेन संपुट पदार्थ को पुनः अवशोषण करना है, वृक्क में करना होता है। वृक्क में रक्त को छाना जाता है, इस क्रिया को अपोहन कहते हैं। वृक्क में क्या होता है? रक्त को, ब्लड को छानना होता है, छाना जाता है। इसी क्रिया को अपोहन, जिसे डायलिसिस के नाम से आप जानते हो। डायलिसिस मतलब अपोहन करता है। अपोहन यानी कि डायलिसिस की क्रिया परासन विधि के द्वारा होता है। अपोहन की क्रिया परासन विधि के द्वारा होता है। डायलिसिस नलिका जो कि कृत्रिम अर्धपारगम्य झिल्ली द्वारा बनी होती है, इससे होकर जब रोगी का अशुद्ध रक्त गुजरता है तो उसमें से अतिरिक्त यूरिया, एन ए प्लस के आदि उत्सर्जी पदार्थ अवशोषित कर लिए जाते हैं।
मूत्र या फिर यूरिन जो है इसका निर्माण कहाँ पर वृक्क करता है? इसमें 95% जल, 2% लवण, 2.6% यूरिया और 0.3% यूरिक अम्ल होता है। मूत्र का पीएच लगभग 4.8 से 8.4 के बीच में रहता है। मूत्र की प्रकृति अम्लीय होती है। मूत्र का पीला रंग यूरोक्रोम के कारण होता है, जबकि मल का पीला रंग अगर पूछेगा तो बिलीरुबिन के वजह से होता है। वृक्क अवशिष्ट पदार्थों का उत्सर्जन मूत्र के माध्यम से कर देता है। वृक्क जो है जहरीले पदार्थों के प्रभाव को निष्क्रिय मतलब खत्म कर देता है। कौन? वृक्क। वृक्क में पाए जाने वाला पथरी जो है स्टोन कैल्शियम ऑक्जेलेट का होता है। वृक्क में पथरी का बनना रीनल कैलकुलाई कहलाता है। वृक्क में जो पथरी बनता है ना, ये रीनल कैलकुलाई आपको ध्यान रखना है, यही कहलाता है। अब देखिए, जैसा कि कहा गया था तंत्रिका तंत्र, इसका क्लास आपको मिल जाएगा, क्लास के लास्ट में भी चाहे तो थंबनेल पर मिल जाएगा। इसे अभी नहीं देखेंगे तंत्रिका तंत्र को, अभी जो एक टॉपिक को देखना है, जनन तंत्र को भी नहीं देखेंगे अभी, उत्सर्जन तंत्र को देख रहे थे। अब इसके की पॉइंट को देखिए और फिर इसका एमसीक्यूज लगाएंगे। वह तंत्र जो उत्सर्जी पदार्थ को शरीर से बाहर निकालता है उत्सर्जी तंत्र कहलाता है। मनुष्य का सबसे मुख्य उत्सर्जी अंग कौन सा है? वृक्क। यकृत उत्सर्जन में किस प्रकार सहायता करता है? यह अमोनिया को यूरिया में बदल देता है। वृक्क किस झिल्ली के द्वारा घिरा होता है? वृक्क किस झिल्ली के द्वारा घिरा हुआ होता है? पेरिटोनियम झिल्ली के द्वारा घिरा होता है। वृक्क में कौन सी नलिकाएं पाई जाती है? मूत्र नलिकाएं या फिर नेफ्रॉन्स इसे कहते हैं। वृक्क में कौन सी नलिकाएं पाई जाती है? मूत्र नलिकाएं या फिर नेफ्रॉन्स कहिए। मूत्र वाहिनियाँ कहाँ से निकलती है? तो मूत्र वाहिनियाँ वृक्क से निकलती है। मूत्राशय का क्या कार्य है? मूत्र एकत्रित करना होता है। मूत्राशय कहाँ स्थित होता है? उदर गुहा में होता है मूत्राशय स्थित। यकृत कोशिकाओं में ऑक्सीडेटिव डीएमिनेशन की क्रिया कहाँ होती है? माइटोकॉन्ड्रिया में होती है।
मूत्र में जल की मात्रा कितनी होती है? लगभग पंचानवे परसेंट। फेफड़े किन पदार्थों का पदार्थों का उत्सर्जन करता है? सी ओ टू एवं जल का। फेफड़ा जो है किन पदार्थ का उत्सर्जन करता है? सी ओ टू और जल का। यूरिया की स्थिति में रोगी को किस क्रिया के द्वारा उपचारित किया जाता है? हेमोडायलिसिस के द्वारा। उत्सर्जी पदार्थों को कितनी श्रेणियों में बांटा गया है? दो श्रेणी में, एक है कार्बनिक और दूसरा है अकार्बनिक। जब मूत्र में जल तथा सोडियम की मात्रा बढ़ जाती है तो इससे कौन सा रोग होता है? एडिसन रोग होता है। जब मूत्र में जल साथ ही साथ सोडियम की मात्रा बढ़ जाए तो इससे कौन सा रोग होता है? एडिसन रोग होता है। ऑस्मोरेगुलेशन का कार्य कौन सा अंग करता है? वृक्क करता है। ऑस्मोरेगुलेशन का कार्य पूछेगा कौन सा अंग करता है, तो ये वृक्क करता है, ध्यान रखें। मूत्र में कौन सा वर्णक पाया जाता है? यूरोक्रोम पाया जाता है। मूत्र निर्माण के दौरान अति सूक्ष्म छनन की क्रिया को क्या कहते हैं? वोमन संपुट, मतलब ये क्रिया कहाँ पर होती है? तो वोमन संपुट में होती है। मूत्र निर्माण के दौरान अति सूक्ष्म छनन की क्रिया कहाँ होती है? वोमन संपुट में। पुनः अवशोषण की क्रिया नेफ्रॉन के किस भाग में होती है? स्रावी भाग बता दीजिएगा। तो यहाँ पे उत्सर्जन तंत्र को आपने देखा, अब तंत्रिका तंत्र का नोट्स है जो कि दूसरे वाले क्लास में आपको देखना है। अब आ जाइए इसके उत्सर्जन तंत्र के एमसीक्यूज को लगा लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट कह रहा है, एक स्वस्थ मनुष्य एक दिन में निम्नलिखित मात्रा में पेशाब करता है, कितना? ए राइट आंसर डेढ़ लीटर। डायलिसिस किससे संबंधित है? डायलिसिस संबंधित है वृक्क से, बी राइट आंसर। यूरिया किसके किसके द्वारा रक्त से पृथक मतलब अलग किया जाता है? डी राइट आंसर गुर्दा के। मानव में गुर्दे निम्नलिखित में से किस प्रणाली के अंग हैं? सी राइट आंसर एक्सक्रिएशन का। मानव में गुर्दे निम्नलिखित में से किस प्रणाली के अंग हैं? इसके लिए एक्सक्रिएशन बताना है। वृक्क में प्रति मिनट औसत रक्त प्रवाह होता है बारह सौ सीसी। वृक्क से प्रति मिनट औसत यानी कि एवरेज जो ब्लड है कितना वो गुजरता है, इसके लिए आपको बारह सौ सीसी बताना है। आप लोग चाहें तो यहाँ पे देखते भी चलिए किस किस एग्जाम में पूछा गया है।
एक के बारे में दिया गया है, एक ही सवाल बहुत सारे एग्जाम में पूछा गया है, सबके बारे में नहीं दिया गया है। अपोहक जिससे कार्य संपादन हेतु प्रयुक्त होता है वह क्या है? वृक्क, ऑप्शन बी। जब वृक्क कार्य करना बंद कर देते हैं तो निम्न में से कौन सा पदार्थ जमा होता है? रक्त में नत्रजनित अपशिष्ट पदार्थ होता है। जब जो वृक्क है कार्य करना बंद कर दे तो क्या होता है? रक्त में नत्रजनित अपशिष्ट पदार्थ जमा होने लगता है। निम्नलिखित में से कौन मानव गुर्दे का सामान्य कार्य नहीं है? रक्त में जल की मात्रा का नियंत्रण करना है या नहीं है? यूरिया को छान कर बाहर करना भी है मानव गुर्दे का काम। कई हार्मोनों का स्रावण करना भी होता है। एट का यहाँ पे भी राइट आंसर हो जाएगा। मानव गुर्दे में बनने वाली पथरी प्रायः बनी होती है। Calcium oxalate, A right answer, calcium oxalate की। शरीर में उपापचयी प्रक्रिया द्वारा बनने वाले वर्ज्य या फिर विषाक्त को बाहर निकालने की क्रियाविधि को क्या कहते हैं? उत्सर्जन, सी राइट आंसर। निम्नलिखित में से कौन जीवों के शरीर में बनने वाला नाइट्रोजनीकरण वर्ज्य पदार्थ है? अमोनिया, यूरिक अम्ल और यूरिया सभी होगा, डी राइट आंसर। निम्न में से किस वर्ज्य पदार्थ को शरीर से बाहर निकालने के लिए अधिक जल की आवश्यकता होती है? Ammonia, A right answer, ammonia को। कौन सा वर्ज्य पदार्थ जल में सबसे अधिक घुलनशील है? Ammonia, A right answer. निम्न में से कौन सा एक अमोनिया उत्सर्जी प्राणी नहीं है? मनुष्य नहीं है, ए राइट आंसर होगा। अमीबा, केंचुआ और प्लेनेरिया जो है अमोनिया उत्सर्जी प्राणी है। कौन सा एक यूरिया उत्सर्जी प्राणी नहीं है? यूरिया उत्सर्जी अब बताइए। मनुष्य है, वेल है, मेढक है, प्लेनेरिया नहीं है, डी राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन यूरिक अम्ल उत्सर्जी प्राणी है? यूरिक अम्ल उत्सर्जी अब बताएं। सरीसृप, पक्षी और स्थलीय घोंघा या फिर कीट जो है ना यूरिक अम्ल उत्सर्जी प्राणी में आते हैं। मनुष्य के शरीर में निर्मित अमोनिया को यूरिया में कौन परिवर्तित कर देता है? सही जवाब है ऑप्शन बी, यकृत राइट आंसर है। नंबर 18, मनुष्यों के उत्सर्जी तंत्र में शामिल हैं।
एक जोड़ी वृक्क, एक जोड़ी मूत्र नलिका, एक मूत्राशय, एक मूत्र मार्ग। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा राइट आंसर। डी नहीं मतलब सी हो जाएगा, और ए बी सी डी सभी सही जवाब है। मनुष्य में वृक्क का, वृक्क एक तंत्र का भाग है जो संबंधित है किससे? उत्सर्जन से। मनुष्य में वृक्क एक तंत्र का भाग है किससे संबंधित है? उत्सर्जन से। मनुष्यों में वृक्क के संबंध में कौन सा कथन है जो गलत है? देखिए मनुष्य के वृक्क के संबंध में ना, इसका भार 120 से 170 ग्राम होता है। यह सेम के बीच की आकृति की बनी होती है, सही है। यह मनुष्य में मुख्य उत्सर्जी अंग है, सही है। दाएं वृक्क थोड़ी ऊपर होती है, जी नहीं, गलत है। वन टू थ्री यानी कि फर्स्ट सेकेंड थर्ड सही है, चौथा वाला क्या है? गलत है। निम्नलिखित में से कौन गुर्दे का भाग है? गुर्दे के भाग में आ जाएगा वलकुट, बर्तीनी स्तंभ और मध्यांश। डी राइट आंसर, सभी यहाँ पे हो जाएगा, गुर्दे का भाग है। निम्नलिखित में से किस अंग में पिरामिड जैसी संरचना पाई जाती है? गुर्दा में, सी राइट आंसर हो जाएगा, गुर्दा जो है। उत्सर्जन तंत्र या गुर्दे का कार्यात्मक इकाई को क्या कहते हैं? स्टार्टिंग में ही आपने देखा था, याद हो अगर तो, नेफ्रॉन कहते हैं। प्रत्येक वृक्क में लगभग कितना जो है जटिल नलिका कार संरचना वृक्काणु पाई जाती है? ऑप्शन सी सही जवाब, दस लाख। निम्न में से कौन सा एक नेफ्रॉन का भाग नहीं है? गुच्छ है, वृक्क नलिका है। एस ए नोड जो है ना ये नेफ्रॉन का पार्ट नहीं होता है, सी राइट आंसर है। बोमन संपुट किससे संबंधित है? बोमन संपुट किससे संबंधित है बताइए। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, गुर्दे से संबंधित है यह। नेफ्रॉन का जो गुच्छ है और बोमन संपुट जो है इसे, इसको मिला करके मतलब क्या बनता है कि ये मिलकर क्या कहलाता है? कहलाता है ऑप्शन बी मल्पीघिकाय। देखिए नेफ्रॉन का गुच्छ और बोमन संपुट मिलकर मैपलीगिकाय कहलाता है। हेनले का लूप किसमें पाया जाता है? हेनले का लूप पाया जाता है किसमें? वृक्क में, डी राइट आंसर। वृक्क धमनी और वृक्क शिरा किससे संबंधित है? वृक्क धमनी और वृक्क शिरा संबंधित है गुर्दे से, डी सही जवाब।
अभिवाही धमनियाँ, कोशिका गुच्छ और अपवाही धमनियाँ किससे संबंधित है? उत्सर्जन तंत्र से। B right answer. निम्नलिखित में से कौन सा एक हमारे मूत्र निर्माण की प्रक्रिया नहीं है? प्रभावी आसवन नहीं है। ए राइट आंसर। निम्नलिखित में से कौन सा एक हमारे लिए निम्न देहली पदार्थ है? Urea. D right answer. उत्सर्जन प्रक्रिया के अल्ट्रा फिल्ट्रेशन द्वारा जो प्राप्त निस्यंदन है इसके संबंध में कौन सा कथन कह रहा है कि गलत है? इसमें रक्त प्लाज्मा का प्रोटीन उपस्थित होता है। सी हो जाएगा सही जवाब। उत्सर्जन प्रक्रिया के अल्ट्रा फिल्ट्रेशन के द्वारा जो पर्याप्त जो प्राप्त होता है निस्यंदन, इसके संबंध में कौन सा कथन कह रहा है ना, कौन सा कथन कह रहा है क्या गलत है कहा था, ठीक है। इसके लिए क्या बताना है, कह रहे हैं इसमें रक्त प्लाज्मा का प्रोटीन उपस्थित होता है, यह गलत है। इसमें जल, ग्लूकोज और खनिज लवण उपस्थित होते हैं। इसमें रुधिर कोशिकाएं अनुपस्थित होते हैं। इसमें रक्त प्लाज्मा का प्रोटीन अनुपस्थित होता है। ऑप्शन नंबर सी बस एक क्या है कथन गलत है। एक वयस्क मनुष्य मनुष्य प्रतिदिन औसतन कितना कितना मूत्र उत्सर्जित करता है? एक से डेढ़ लीटर। B right answer. सामान्यतः मनुष्यों में मूत्र की मात्रा में वृद्धि होगी, कब होगी? जब जल के अधिक वो कहे कि कहिए कि पीना स्टार्ट कर दे। ताज़ा मूत्र थोड़ा किस प्रकृति का होता है? अम्लीय होता है। ए राइट आंसर। हमारे शरीर में यूरोक्रोम किससे किसके टूटने से बनता है? बनता है ऑप्शन ए, अमोनिया के टूटने से। मूत्र का हल्का पीला रंग किस वर्णक के कारण होता है? यूरोक्रोम के वजह से। सी राइट आंसर। ताजे मूत्र का गंध इसमें उपस्थित कार्बनिक पदार्थ इन सब में से किसके कारण होता है? यूरिनोड के। बी हो जाएगा सही जवाब। मूत्र का तेज गंध किसके वजह से होता है? अमोनिया के वजह से। बी हो जाएगा सही जवाब। मानव मूत्र का पीएच मान लगभग कितना होता है? बी राइट आंसर छः। एक सामान्य व्यक्ति के मूत्र में जल की जो मात्रा है वो कैसी होती है? लगभग छियानवे परसेंट। निम्न में से कौन मानव मूत्र के संबंध में असत्य यानी कि गलत है? इसमें यूरिया लगभग दो परसेंट होता है, इसमें जल लगभग छियानवे परसेंट होता है, यह थोड़ा क्षारीय गलत। यूरोक्रोम इसमें पीला वर्णक होता है, यह भी सही है। मतलब तीसरा वाला जो है कथन ये क्या है, गलत है। निम्नलिखित में से कौन डायूरेटिक पदार्थ है? कौन है जो डायूरेटिक पदार्थ है? सही जवाब होगा चाय, कॉफी और अल्कोहल। D right answer. ऐसे पदार्थ जो मूत्र स्राव की मात्रा को कम कर देते हैं क्या कहलाता है? एंटीडायूरेटिक कहलाता है। ऐसा पदार्थ जो मूत्र स्राव की मात्रा को कम कर दे उसे क्या कहते हैं? एंटीडायूरेटिक कहते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक वृक्क का हार्मोन है? एरिथ्रोपोइटिन सही जवाब हो जाएगा। वृक्क का हार्मोन क्या है? एरिथ्रोपोइटिन है। निम्नलिखित में से कौन सा एक हमारे गुर्दे का कार्य नहीं है? गुर्दे का कार्य क्या नहीं है? देखिए, यह शरीर में परासरण नियंत्रण द्वारा जल का जो निश्चित मात्रा को बनाए रखने का काम है करती है। यह रक्त में H plus ion की जो सांद्रता है इसको नियंत्रित करने का काम करती है कह रहे हैं। यह भी 47 का बी भी सही है। यह शरीर से अपशिष्ट पदार्थ को मूत्र के रूप में बाहर निकालता है। हाँ। यह हमारे रुधिर को लाल रंग का रंग दे देता है। नहीं, ऑप्शन नंबर जो डी है ये हो जाएगा क्या? गलत जवाब। निम्नलिखित में से कौन सा एक असामान्य मूत्र की स्थिति है? इसके लिए आपको टिक करना होगा ऑप्शन असामान्य मूत्र की स्थिति ना, तो कीटो कीटोन यूरिया, ग्लाइकोसूरिया और पीलिया सभी हो जाएगा। इनमें से सभी 48 का डी राइट आंसर हो जाएगा। रक्त में यूरिया का इकट्ठा होना इसमें से किसकी स्थिति को दर्शाता है? यहाँ पे हो जाएगा सही जवाब 49 का सी, यूरेमिया का। मानव शरीर में खून के शुद्धिकरण की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? Dialysis, C right answer. कौन सा कथन सही है? शरीर में सारा रक्त किडनी के माध्यम से शुद्ध होता है। सी बिल्कुल सही जवाब है। मनुष्य के शरीर में मुख्य नाइट्रोजनीय अपशिष्ट कौन सा है? A right answer urea. स्तनधारी इसमें यूरिया बनाते हैं, किसमें? लीवर में। ए राइट आंसर। मनुष्य में रुधिर छनता है। मनुष्य में रुधिर, बी राइट आंसर बोमन संपुट में छनता है। अपोहनकारी इकाई है कृत्रिम गुर्दा, सी राइट आंसर। कृत्रिम गुर्दा निम्नलिखित में से किस सिद्धांत पर कार्य करता है? ए राइट आंसर विसरण पर। निम्न में से कौन मानव गुर्दे का सामान्य कार्य नहीं है? रक्त में शर्करा की मात्रा में नियंत्रण, ऑप्शन बी हो जाएगा राइट आंसर। मानव शरीर में यूरिया का अधिकतम मात्रा किसमें पाया जाता है? सी राइट आंसर मूत्र में। औसतन हमारा शरीर प्रतिदिन कितना यूरिया का उत्सर्जन कर लेता है? ऑप्शन डी राइट आंसर 20 से 30 ग्राम। बताइए इन सब में से कौन सा है जो गुर्दे में पथरी का निर्माण करने वाला सामान्य यौगिक है? B right answer calcium oxalate right answer. निम्नलिखित में से कौन सा अंग उत्सर्जी पदार्थों को शरीर से बाहर निकालने में मदद नहीं करता है?
फुफ्फुस धमनी करता है, त्वचा करता है, यकृत करता है, कान नहीं करता है। इनमें से क्या है जो फुफ्फुस द्वारा एक उत्सर्जित पदार्थ है? कार्बन डाइऑक्साइड, बी बिल्कुल राइट आंसर है। पसीना का मुख्य कार्य क्या होता है? पसीना का मुख्य कार्य है वाष्पीकरण द्वारा शरीर के सतह को ठंडा रखना। निम्न में से क्या पसीने में नहीं पाया जाता है? यूरिया, जल, नमक पाया जाता है। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल पसीने में नहीं पाया जाता है। पसीने में सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला नमक कौन सा है? Sodium chloride. पसीने में सबसे ज़्यादा अधिक मात्रा में पाए जाने वाला नमक का नाम है सोडियम क्लोराइड। सीबम क्या है? 66 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, तेल ग्रंथियों का स्राव होता है सीबम। बताइए इन सब में से क्या है जो किडनी और मूत्राशय को आपस में जोड़ देता है? मूत्रवाहिनी, ऑप्शन बी राइट आंसर। निम्नलिखित में से कौन सी संरचना मूत्र को एकत्रित करती है? मूत्राशय, बी राइट आंसर। निम्नलिखित में से किस में रुधिर का निस्यंदन होता है? देखिए कौन कह रहे किस में रुधिर का निस्यंदन होता है ना, यहाँ पे मैलपीगी पिंड आपको याद रखना है, ऑप्शन डी हो जाएगा राइट आंसर। मैलपीगी पिंड सही जवाब है। बताइए कि मनुष्यों के शरीर में मूत्रवाहिनी की संख्या कितनी है? मनुष्य के शरीर में मूत्रवाहिनियों की संख्या है दो, बी हो जाएगा राइट आंसर। तो फ्रेंड्स आज के इस क्लास में आपने उत्सर्जन तंत्र को देखा, आज के इस क्लास में आपने 70 एमसीक्यूज को भी देखा। आशा करता हूँ क्लास आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको इसका जैसे तंत्रिका तंत्र है, जनन तंत्र है, इसके अलावे भी काफ़ी सारा और भी क्लास है, अगर आपको उसे देखना हो प्लेलिस्ट आकर चेक करिए। आप इन सब में से जिस भी जॉब की तैयारी कर रहे हो उसके लिए आपका यह क्लास आज का काफ़ी बेस्ट है। आप लोग चाहें तो कमेंट करके बता सकते हैं आप किस जॉब की तैयारी कर रहे हैं और इस क्लास को देख रहे हैं।